Rail Roko आंदोलन हो रहा है। Bihar में कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा है। जी हां, BJP इस मुद्दे को लेकर आज Bihar की सड़कों पर है। भारतीय जनता पार्टी ने आज Bihar में Rail Roko आंदोलन का ऐलान किया है। BJP ने सत्ताधारी जेडीयू से भी अपील की है कि वो इस बंद को सफल बनाने में उसे सहयोग करे। बदले में वो 2 मार्च को जेडीयू के बंद के दौरान उनका साथ देगी। तो Bihar का ये Rail Roko आंदोलन BJP के जरिए शुरू हो रहा है। मकसद विशेष राज्य के दर्जे को देना और इसके मद्देनजर बंद का आह्वान किया गया है। और क्या कुछ कहा गया है ये भी आपको बता दें। Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने के लिए आज BJP राज्य भर में Rail Roko अभियान चला रही है और इसका असर सुबह से ही दिख भी रहा है। पटना समेत कई शहरों में ट्रेनें न चल पाने की वजह से लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कई ट्रेनें जहां तहां रुकी हुई हैं। इस बीच BJP कार्यकर्ताओं ने राजधानी और शताब्दी समेत कई ट्रेनों को रोका है। साथ ही BJP ने अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं और समर्थकों से यात्रा के लिए रेल का इस्तेमाल न करने की भी बात की है। और इधर Bihar के जो वरिष्ठ नेता हैं BJP खेमे के, वो रेलवे प्रशासन से भी Bihar में प्रवेश करने वाली सभी ट्रेनों को बॉर्डर एरिया से ही रोकने की बात कह रहे हैं। ये तस्वीरें अब आपको हम दिखा रहे हैं Bihar से, जहां राजधानी और शताब्दी ट्रेनों को रोका गया है BJP के कार्यकर्ताओं के द्वारा और मांग है विशेष राज्य का दर्जा। और उनका कहना है कि जब तेलंगाना की मांग को माना जा सकता है तो आखिर Bihar की मांग को क्यों नकारा जा रहा है, क्यों दोहरा रवैया केंद्र सरकार अपना रही है। लेकिन प्रश्न ये भी उठता है कि क्या महज वोट की सियासत के लिए ढेर सारे लाखों मुसाफिरों को तंग करना कितना सही है, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। तो हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं कि Rail Roko अभियान शुरू हो चुका है BJP का और सौरभ कुमार हमारे संवाददाता हैं, उन्होंने एक रिपोर्ट की है, कवरेज की है उसकी। आइए देखिए क्या तस्वीरें आ रही हैं वहां से।
Bihar BJP ने आज Rail Roko आंदोलन किया है। ये नजारा है सचिवालय हॉल्ट का, आप देख सकते हैं। ये ट्रेन लगी हुई है भभुआ इंटरसिटी, और कई घंटों से ये ट्रेन यहीं पर खड़ी है। ये सचिवालय हॉल्ट का नजारा है। यहाँ पर BJP नेता अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ रेल की पटरी पर आ गए हैं और उन्होंने काफी देर, करीब 1 घंटे से ट्रेन को रोक दिया। और यहाँ पर जो लोकल विधायक हैं नितिन नबीन, वो अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ रेल की पटरियों पर बैठे हुए हैं। ये बताइए, क्या मांगे हैं आपकी?
देखिए, जिस प्रकार से सोनिया मनमोहन की सरकार ने Bihar के साथ सौतेला व्यवहार किया है, Bihar की जनता उनको सबक सिखाएगी। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जो 2014 में जो सरकार बनेगी, Bihar को उसका हक हम लोग दिलवाएंगे। आज जिस प्रकार से नीतीश कुमार ने इस पूरे मुद्दे को कमजोर किया और सोनिया मनमोहन ने इस Bihar के साथ जो सौतेला व्यवहार किया, सीमांध्र जैसे राज्य जो नए राज्य बने उनको सभी नियमों को दरकिनार कर उनको विशेष राज्य का दर्जा दिया, जबकि Bihar का बहुत ही दिन से चला ये मांग को दरकिनार किया, तो बिहार की जनता उनको सबक सिखाएगी और उसी चेतावनी देने के लिए आज हम लोग पूरे बिहार में रेल का चक्का जाम किए हैं। नीतीश कुमार शर्म करो।
ये नजारा सचिवालय हॉल्ट का आप देख सकते हैं। कई घंटों से यहाँ जो भभुआ इंटरसिटी एक्सप्रेस है वो रुकी हुई है और इनका साफ कहना है कि आज चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन बिहार में ये ट्रेन को चलने नहीं देंगे। कैमरामैन सनी के साथ सौरभ कुमार, पटना, news24।
तो सौरभ, क्या आपने रिपोर्ट देखी? गुस्सा है BJP के कार्यकर्ताओं में, नेता में, और वो रेल रोके आंदोलन को सफल बनाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। इस बीच BJP के वरिष्ठ नेता सुशील मोदी कह रहे हैं कि जो रेलवे के अधिकारी हैं उन्हें भी इस बंद में शामिल होना चाहिए और जो बॉर्डर एरिया है बिहार के, वहां से दूसरे राज्यों से आने वाली ट्रेनों को रोकना चाहिए। और क्या कहा है, आइए सुनिए।
आज भारतीय जनता पार्टी ने पूरे बिहार में और आज पूरे बिहार में हर ब्लॉक में, पंचायत में, जिले में जगह जगह लोग रेल की पटरियों पर बैठे हैं, धरना दे रहे हैं। और हम केंद्र की सरकार को बता देना चाहते हैं कि 10 वर्षों में आपने बिहार को उसका हक नहीं दिया। हमारी सरकार बनेगी केंद्र में तो भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी बिहार को उसका हक देंगे और बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देंगे।
तो जैसे आपने बाकी राज्यों के लिए पहल की है, बिहार के लिए भी पहल होनी चाहिए और पुरजोर से होनी चाहिए। केंद्र से यही अपील कर रहे हैं BJP के लोकल बिहार के कार्यकर्ता। सौरभ का रुख कर लेते हैं। सौरभ, ये बिल्कुल सही है कि केंद्र सरकार पर बिहार की अनदेखी का आरोप लगा रहे हैं BJP के कार्यकर्ता, लेकिन लाखों मुसाफिरों को तंग किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। इस बात का जरा सा इल्म नहीं है बिहार के नेताओं को जो आज रेल को रोकने का पूरा मन बनाकर आए हैं।
जी बिल्कुल प्रीति, मैं आपको बताना चाहूंगा कि BJP के सैकड़ों जो कार्यकर्ता हैं अपने अपने नेताओं के साथ सड़क एक तरीके से कहें तो रेल की पटरियों पर उतर चुके हैं और सुबह 5 बजे से ही, और सुबह 5 बजे से जितनी भी ट्रेनें हैं, चाहे वो हावड़ा जाती हो, दिल्ली जाती हो, सबको उन्होंने रोक रखा है। और इसके बावजूद जो सैकड़ों जो यात्री हैं जो ट्रेन के अंदर बैठे हुए हैं उनकी हालत काफी खराब है। उन लोगों से भी हमने बात की, जानने की कोशिश की कि कितने परेशान हैं। सब लोगों का यही कहना था कि 3-3 घंटे हो गए अभी हम एक ही जगह पर बैठे हुए हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि बिहार में इंटरमीडिएट का एग्जाम चल रहा है, लाखों जो छात्र हैं वो प्रभावित हो रहे हैं इस जाम से। लेकिन BJP नेताओं की बात करें तो उनका साफ कहना है कि देखिए, बंद का ऐलान हमने पहले ही कर दिया था, जो वैकल्पिक व्यवस्था थी वो सभी लोगों को कर लेना चाहिए था और अब अगर परेशानी हो रही है तो इसके लिए जिम्मेदार हम नहीं है। जी
अच्छा, ये वोट काटने की होड़ है क्या? 2 मार्च को नीतीश कुमार की जेडीयू भी इस तरह का बंद का आह्वान कर चुकी है और उससे पहले ही BJP ने ये बंद कर दिया है। क्या इसमें कोई पहले से ही रायशुमारी थी या फिर जेडीयू से वोट काटने के मकसद से इस बंद को आयोजित किया गया है आज की तारीख में?
जी बिल्कुल प्रीति, मैं आपको बताना चाहूंगा कि विशेष राज्य का जो दर्जा है, सबसे पहले जदयू ने इस मुद्दे को उठाया था और अधिकार रैली भी की थी, पटना में भी किया था, दिल्ली में भी किया था। उसके बाद BJP जागती है और BJP लगातार उसके बाद आंदोलन करना शुरू करती है। और आज भी यही हुआ है कि 28 फरवरी को सबसे पहले BJP ने इस मुद्दे को लेकर बंद का आह्वान किया है और 2 दिनों के बाद यानी कि 2 मार्च को जदयू ने आह्वान किया है कि वो पूरे बिहार को बंद रखेगी। जी।
जी, आप सौरभ हमारे साथ बने रहिए। और इस बीच जाहिर तौर पर जब बंद का आह्वान हुआ है तो सियासी प्रतिक्रियाएं भी आएंगी और ऐसे में आरजेडी की तरफ से क्या बयान आया है इस बंद को लेकर, आइए सुनिए।
ये तो विशुद्ध पॉलिटिकल स्टंट भी नहीं, बहुत ही घटिया दर्जे का पॉलिटिकल स्टंट है, क्योंकि जब बिहार का विभाजन हुआ था तो एनडीए की सरकार थी और हमारी विधानसभा में, हमारे बिहार विधानसभा में हम थे। हमने वहां से पूरा का पूरा एक रिप्रेजेंटेशन भेजा था, विधानसभा की ओर से अपील थी, कुछ भी नहीं किया गया। तो आप विशेष दर्जा जैसे मसले को अगर आप इस तरह से पाखंड में तब्दील करेंगे और जिसकी वजह से ये परीक्षाओं का टाइम है बिहार में, मैं आपको बताऊं, लोगों को एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता है, तो जिस दल को इतनी समझ ना हो कि किस प्रकार लोगों को दिक्कतों से बचाया जाए, मैं समझता हूं कि उस दल के बारे में कोई भी टिप्पणी कम होगी।
तो आरजेडी जो बात कह रही है वो आम जन भी बेहतर तरीके से समझ रहा है कि हमें दिक्कत पहुंचाकर कैसे आप विशेष राज्य का दर्जा की मांग कर रहे हैं, आम मुसाफिरों को खासी दिक्कत हो रही है। और इस बीच आपको हम बता दें कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने की मांग को लेकर BJP ने Rail Roko अभियान का जो आयोजन किया है उसका असर भी दिख रहा है। पटना में BJP कार्यकर्ताओं ने ट्रेन रोककर अपना विरोध जताया है। ये तस्वीरें आप पटना की देख रहे हैं और इस वजह से मुसाफिरों को भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। और रिपोर्ट भी हमने आपको दिखाई अभी हमारे संवाददाता सौरभ कुमार की। ये तस्वीरें बता रही हैं कि लोगों की दिक्कतें काफी बढ़ गई हैं और जिस तरह का आह्वान किया जा रहा है, जिस तरह की अपील की जा रही है, उसके तहत ये कहा जा रहा है कि रेलवे प्रशासन को भी हम ये अपील करते हैं कि वो इस बंद में शामिल हों और बॉर्डर एरिया में जो एंटर कर रही हैं ट्रेन उन्हें रोक दिया जाए। तो समझ सकते हैं आपकी सिर्फ बिहार में नहीं बल्कि आसपास की जो ट्रेन है जिनका इंटर कनेक्शन है उन पर भी असर। बाकी हम आपको ये बता रहे हैं क्या है विशेष राज्य का दर्जा। उत्पाद शुल्क समेत तमाम केंद्रीय करों में मिलती है छूट, ये वो खासियतें हैं। केंद्रीय योजनाओं में राज्य की देनदारी कम हो जाती है, सहूलियतें मिलती हैं, उत्पाद शुल्क समेत तमाम केंद्रीय करों में छूट मिलती है। जो विशेष राज्य का दर्जा मिल रहा है उसके तहत विशेष राज्य को मिलता है 90% केंद्रीय अनुदान, बाकी 10% ब्याज मुक्त कर्ज के रूप में मिलता है। उत्पाद शुल्क समेत तमाम केंद्रीय करों में छूट मिलती है। तो ये विशेष राज्य के दर्जे के पैमाने हैं जिसे चाहता है बिहार। और साथ ही साथ बिहार में खास तौर पर आज जो BJP का मकसद है वो यही है और इसी के मद्देनजर Rail Roko अभियान शुरू किया गया है और पुलिस बल की भी तैनाती की गई है। दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और इन दो तस्वीरों का मकसद एक है, पार्टियां भले ही अलग अलग हों, आज BJP का बंद है और ठीक 2 मार्च को सत्तारूढ़ पार्टी जेडीयू का भी बंद है विशेष।